Hello students, तो कैसे आप सभी। मेरा नाम है आकांक्ष Atrey, और जैसे कि आपने अभी देखा ही थंबनेल पर, आज हम अपनी इस वीडियो में आपकी class 10th History का जो chapter नंबर 1 है the rise of nationalism in Europe, उसको फर्दर प्रोसीड करेंगे, उसको आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले भी इस chapter पर बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई हुई है, जिन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर नहीं भी मिलता है तो आप सीधा मेरे चैनल पर विजिट कर कर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर तो मिल ही जाएगा। तो चलिए मैं चलता हूँ, आपसे मिलूंगा बाद में। लगता है बहुत ज़ोरों से बारिश आने वाली है। All the best. The making of Germany and Italy, ये तो इस सेक्शन है आपके chapter का फोर्थ सेक्शन, जिसमें हमने यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी इससे प्रीवियस वीडियो में देख ही लिया था, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है, क्योंकि मैं जानता हूँ अब तक आपने ये वीडियो नहीं देखी। unification of Italy यानी कि italy unified आज हम इस वीडियो में देखेंगे। इसमें आपसे पूछा गया था Germany can the, Germany can the army be the architect of a nation. इसका मतलब है कि क्या राष्ट्र की निर्माता एक उसकी सेना भी हो सकती है क्या? ये क्वेश्चन आपने इस बुक से पूछा था। इसमें हमने ओटो वॉन बिस्मार्क, जो कि आपके एक तरह से अगर मैं कहूँ इस पूरे इस मूवी का ये जैसे आपका chapter है the rise of nationalism in Europe, क्योंकि मैं chapter को मूवी बोलता हूँ क्योंकि हिस्ट्री एक स्टोरी है। उसका जो एक कैरेक्टर था आपका ओटो वॉन बिस्मार्क के बारे में पढ़ा था, जो कि प्रूशियन को एक नेशनल यूनिफिकेशन बनाने में उन चाहते थे और वो उसके एक तरह से आर्किटेक्ट थे। <clears throat> और क्या होता है, वे वार्सलीज के एक बहुत बड़े शीशे के महल में वहाँ पर सभी लोग जो है असेंबली के comprising the princes of German states, यानी कुछ जर्मन स्टेट्स के जो प्रिंसेस थे वो सभी इकट्ठा होते हैं और जर्मन एम्पायर को विलेलम फर्स्ट जो यहाँ पर हमने पढ़ा था आपका, उसे वहाँ जर्मन एम्पायर घोषित कर देते हैं। किसकी प्रेजेंस में, यानी किसके नेतृत्व में, Kaiser William first of Prussia. ये सभी तो हमने इससे प्रीवियस वीडियो में देखा ही था। आज का जो हमारा topic है वो है italy unified, यानी आज हम इस वीडियो में आपका इटली unification of Italy यानी राष्ट्र इटली का एकीकरण पढ़ेंगे। तो चलिए बस आप एक एनसीईआरटी की बुक ले लीजिए और साथ में एक पेंसिल, उसको मुंह में मत डालना, लिखने के लिए उसे इस्तेमाल भी करना। और हाँ, इस topic से रिलेटेड कुछ शॉर्ट नोट्स शॉर्ट नोट्स मैंने आपके लिए बनाए हैं, जो सभी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, जो कि आपके कोई रीजन में काम आएंगे। और वैसे मैं शुरुआत से आपसे कहता रहा हूँ कि हर एक topic के नोट्स आप खुद से बनाइए, क्योंकि खुद के नोट ही सबसे बढ़िया होते हैं। तो चलिए और टाइम नहीं गंवाते, अपना topic शुरू करते हैं। unification of Italy या फिर italy unified, यानी इटली का एकीकरण। एकीकरण का मतलब होता है अलग अलग चीज़ों को जोड़कर, यानी फ्यूजन। फ्यूजन मतलब तोड़ना। अगर आप साइंस के छात्र हो, स्टूडेंट हो, तो आपको समझ में आ गया होगा। यूनिफाइड मतलब फ्यूजन और फ्यूजन मतलब टूटना। तो चलिए देखते हैं। Like Germany, Italy too had a long history of political fragmentation. थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर देता हूँ। हाँ, Like Germany, Italy too had a long history of political fragmentation. यानी कि जर्मनी की तरह ही इटली का भी एक लंबा इतिहास रहा है, उसका राजनीतिक एक तरह से फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है विखंडन, एक तरह से हिंदी में तो इसका अर्थ है विखंडन, लेकिन फ्रेगमेंटेशन का मतलब आप एक तरह से फिजन समझ सकते हो। अगर आप यहाँ इसका वर्ड लिखना चाहो तो साइड में लिख सकते हो फिजन, यानी एक जो इटली का इतिहास रहा है वो एक राजनीतिक बहुत लंबा एक राजनीतिक फिजन, यानी जिसमें विखंडन यानी उसके बहुत सारे राज्य एक तरह से टूटे हुए बटे हुए हैं, उसका एक ऐसा एक इतिहास रहा है जर्मनी की तरह भी। Italians were scattered over several dynastic states as well as the multinational Habsburg Empire. अब इटालियंस जो थे यानी वो बहुत अलग अलग, जैसे कि मैंने आपको बताया, वर्गों में बटे हुए थे। सेवरल डायनेस्टिक यानी कुछ वंशानुगत, यानी कुछ होते हैं ना पारंपरिक वंश, हमारे वंश के जो एक समुदाय होते हैं उनमें भी बटे हुए थे। As well as multinational Habsburg empire, और बहुत सारे बहुराष्ट्रीय हैब्सबर्ग एम्पायर भी थे जिनमें इटली बटा हुआ था। During the middle of the nineteen century, during the middle of the nineteen century Italy was divided into seven states. It middle nineteen century यानी कि नाइनटीन सेंचुरी यानी उन्नीसवीं शताब्दी के मध्यम में इटली सेवन स्टेट्स में बटा हुआ था। कौन कौन से? Of which only one Sardinia Piedmont, ये दो नहीं है यहाँ पर, वन है क्योंकि बुक ने कहा हुआ है आपको ओनली वन, जिसमें से Sardinia Piedmont was ruled by an Italian princely house. <coughs> Sorry, यहाँ पर आपको बताया गया कि इटली मध्य उन्नीसवीं शताब्दी में सात स्टेट्स में बटा हुआ था, जिसमें से सिर्फ एक Sardinia Piedmont was ruled by an Italian princely house, जिसमें से सिर्फ एक राज्य है, कौन सा? सार्डिनिया पाइडमोंट। सात राज्यों में से सिर्फ एक राज्य ही was ruled by Italian princely house, एक इटालियन के राजशाही घराने के द्वारा उस पर शासक था, यानी सिर्फ सात में से एक ही राज्य ऐसा था जिस पर इटालियन का शासक आया, शासक थे, जिन पर इनका शासनकाल लगाया जाता था। कौन सा राज्य था? सार्डिनिया पाइडमोंट। इसको जरूर अंडरलाइन करेंगे और याद भी रखेंगे, जो कि सिर्फ और सिर्फ इटली, इटालियन प्रिंसली हाउस द्वारा गवर्न किया जाता था। और बाकी के जो स्टेट्स है वो आपको बताया हुआ है कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे बटे थे। The north was under Austrian Habsburg, जो कुछ नॉर्थ में स्टेट्स थे वो ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग के अंडर में आते थे। The centre was ruled by pope and the southern regions were under domination of Bourbon kings of Spain. Centre में पोप का कब्जा था एंड साउदर्न रीजन जो साउदर्न हिस्से थे उसमें डोमिनेशन ऑफ बर्बन किंग, यानी जो बर्बन <clears throat> वहाँ पर वंश था उसका, स्पेन का उसका राज था। Even the Italian language had not acquired, even the Italian language had not acquired one common form and still had many regional local variations. हालांकि यहाँ पर इटालियन लैंग्वेज भी, यानी कि इटालियन राज्य ही बटा हुआ नहीं था, इटालियन भाषा भी बटी हुई थी। इटालियन लैंग्वेज भी not acquired one common form, यानी इटालियन भाषा भी एक कॉमन फॉर्म नहीं हासिल कर पाई। And still had many regional and local variations. हर एक होता है ना कि लोकल इलाकों में, यानी लोकल लोकल जगहों पर, जैसे कि थोड़े थोड़े अगर हम अपनी दस किलोमीटर दूर क्षेत्र में जाए तो वहाँ पर थोड़े थोड़े हमें रीजनल में यानी वहाँ की जो लैंग्वेज है उसमें थोड़ा डिफरेंस ही नजर आएंगे, यानी थोड़ी सी थोड़ा सा अंतर नजर आएगा। ऐसे ही इटालियन लैंग्वेज भी अलग अलग जगहों पर अलग अलग रीजन्स में थोड़ा थोड़ा उनमें वेरिएशंस था। अब आगे क्या होता है, During the 1830s, Giuseppe Mazzini had sought to put together a coherent program for a unitary Italian Republic. अब आपको यहाँ पर गसीपी मजीनी का नाम लिया गया है। मैंने आपको इसके बारे में पहले भी बताया हुआ है गसीपी मजीनी, अगर आपको मैं जानता हूँ याद बिल्कुल भी नहीं होगा। चलिए खुद से आप एक सवाल पूछिए कि गसीपी मजीनी कौन है, अगर आपने ये chapter पढ़ा हुआ है। <clears throat> बोलिए बोलिए जल्दी जल्दी बोलिए, गसीपी मजीनी है कौन? चलिए आपके अगर नहीं याद आ रहा है तो मैं बता देता हूँ। गसीपी मजीनी हमने इसी chapter के उस द रिवोल्यूशनरीज करके एक topic था जिसमें मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई थी आपके making of nationalism in Europe, शायद उसमें था। हमने पढ़ा था कि गसीपी मजीनी कौन थे, एक इटालियन रिवोल्यूशनरी थे। हाँ इटालियन, तभी तो इनका यहाँ पर जिक्र हुआ है, ये इटालियन रिवोल्यूशनरी थे, जिसमें हमने यही पढ़ा था कि ये जिनोवा में इनका जन्म हुआ था और ये ही एक तरह से सीक्रेट सोसाइटीज ऑफ कार्बोनरी के मेंबर थे। अगर आपको याद हो, सीक्रेट सोसाइटी ऑफ कार्बोनरी में हमने इन्हें पढ़ा था। तो चलिए जहाँ पर भी ऐसे नाम आते हैं ना, वहाँ से आपको जरूर क्लिक करना चाहिए, हमने काफ़ी पढ़ा था। चलिए आगे देखते हैं। Giuseppe Mazzini had sought to put together a coherent program for unitary Italian republic, यानी कि गसीपी मजीनी एक कोहेरेंट प्रोग्राम यानी कि इकट्ठा प्रोग्राम करना चाहते थे, यानी सभी लोगों को मिला जुला कर for a unitary Italian republic, जिससे कि वो एक तरह से इटालियन को एक रिपब्लिक बनाकर एक बनाना चाहते थे, उसके लिए एक प्रोग्राम करना चाहते थे। He had also formed a secret society called Young Italy. अगर आपको याद हो, इसने दो, इन्होंने दो सोसाइटीज फॉर्म की थी। पहली तो थी यंग यूरोप इन बर्न, अगर आपकी याद हो तभी तो कहता हूँ शॉर्ट नोट्स बनाइए। Young Europe of Bern, Young Europe of Bern, पहली तो सोसाइटी यही थी, स्पेलिंग देख लीजिए अच्छे से, B E R N E. और दूसरी सोसाइटीज का आप यहाँ यहाँ पर जिक्र किया ही है यंग, आपके यहाँ पर यंग इटली, यंग इटली के नाम से इन्होंने फॉर मार्शलीज करके इसका पूरा नाम था, जो एक सोसाइटी बनाई थी।
चलिए आगे देखते हैं। He had also formed a secret society called Young Italy for the dissemination of his goals. देखिए for the dissemination of his goals, dissemination का क्या मतलब होता है? डिसिमिनेशन का मतलब होता है अपने उद्देश्य को एक तरह से पूरा प्रसार करने के लिए। जो इनका उद्देश्य था यूनाइटेड इटालियन रिपब्लिक, यानी एक इटली को एक रिपब्लिक बनाना चाहते थे, उस उद्देश्य के प्रसार के लिए इन्होंने यंग इटली ये दो सोसाइटीज बनाई थी। डिसिमिनेशन मतलब प्रसार करना, एक तरह से एडवर्टाइजमेंट करना। The failure of revolutionary uprising both in 1831 and 1840 meant that the mantle now fell on Sardinia Piedmont under its ruler King Victor Emmanuel II to unify the Italian states through war. अब यहाँ पर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है the failure of revolutionary uprising both in 1831 and 1848, मतलब कि जो रिवोल्यूशनरी क्रांतिकारी थे उनके फेलियर होने के बाद 1831 में 1848 में meant that the mantle now fell on Sardinia Piedmont, यानी कि ये क्रांतिकारी जो युद्ध थे उनके फेलियर होने के बाद जो वहाँ पर युद्धों को चलाने की जिम्मेदारी आ गई वो किस पर आ गई थी? पूरी की पूरी सार्डिनिया पाइडमोंट पर आ गई थी। Under its ruler king Victoria Emmanuel second, जिसकी जिम्मेदारी उसके वहाँ शासक को थी। उसका शासक कौन था? सार्डिनिया पाइडमोंट का। ये भी आप, आप नोट कर लीजिए, सात स्टेट्स में से एक स्टेट्स कौन था जिस पर इटालियन प्रिंसेस हाउस का रूल था, वो तो हमने पढ़ा था सार्डिनिया पाइडमोंट। और उसका रूलर कौन था? King Victor Emmanuel second. Underline कीजिए और याद कीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छोड़ना नहीं है। To unify the Italian states through war, वो सभी क्रांतिकारी तो कुछ नहीं कर पाए थे, लेकिन ये यूनिफाई करना चाहते थे युद्ध युद्ध के जरिए, यानी युद्ध की सहायता लेकर अपने पूरे इटालियन को, इटली के जो अलग अलग रीजनल बटे होते हैं सभी को ये यूनिफाई यानी एकीकरण उनका करना चाहते थे युद्ध के जरिए। In the eyes of ruling elites of this region, a unified Italy offered them the possibility of economic development and political dominance. अब होता क्या है, in the eyes of ruling elites, जो वहाँ के एक तरह से रूलिंग समुदाय थे of this region, this region मतलब सार्डिनिया पाइडमोंट के, unified Italy offered them the possibility, एक यूनिफाइड इटली यानी इटली का एक, एक तरह से एकीकरण होना उन्हें एक तरह से ऑफर करता था किस चीज़ को, the possibility of economic development, यानी यूनिफिकेशन एक तरह से उन्हें लग रहा था कि हमारी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, आर्थिक सुधार है, उसमें एक तरह से यूजफुल होगा एंड पॉलिटिकल डोमिनेंस, और हमारे वो राजनीतिक डोमिनेंस में भी मदद करेगा। इसलिए वो सभी unification of Italy करना चाहते थे, क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि unification of Italy से हमारी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है और पॉलिटिकल डोमिनेंस है उस वो स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। ये यहाँ पर आप पॉइंट भी ले सकते हो, क्योंकि इटली यूनिफिकेशन ऐसा क्यों होना चाहता था, क्योंकि इन दो कारण की वजह से।
Chief Minister Cavour who led the movement to unify the regions of Italy was neither a revolutionary nor a democrat. देखिए यहाँ पर एक चीफ मिनिस्टर केवियोर का जिक्र हुआ है, इसको भी आप अंडरलाइन करेंगे। Who led the movement to unify the regions of Italy, जिन्होंने आंदोलन चलाए थे यानी किए थे बहुत सारे to unify the regions of Italy, यानी इटली के अलग अलग जो क्षेत्र थे उन सभी को यूनिफाई कर, करने के लिए उन्होंने बहुत सारे आंदोलन किए थे। किन्होंने? चीफ मिनिस्टर केवियोर ने। वाज नीदर ए रिवोल्यूशनरी, वो ना तो एक रिवोल्यूशनरी थे, मतलब कि ना तो वे कोई क्रांतिकारी थे, नॉर अ डेमोक्रेट, और ना ही वो कोई राजनीतिक थे। Like many other wealthy and educated members of Italian elite, like many other wealthy and educated members of Italian elite, यानी कि औरों की तरह ही, यानी एजुकेटेड मेंबर्स जैसे इटली के समुदाय के, उन्हीं की तरह ही ही स्पोक फ्रेंच, ना तो वे क्रांतिकारी थे लेकिन वे educated members of Italian elite यानी इटली के जो समुदाय के लोग थे उन्हीं की तरह ही एक एजुकेटेड मेंबर्स थे, जो कि ही स्पोक फ्रेंच, जो कि फ्रेंच भाषा बोलते थे, much better than he did Italian. वो फ्रेंच भाषा और बेहतर तरीके से बोल पाते थे जितना वे इटालियन भाषा को नहीं बोल पाते थे, यानी इटालियन भाषा से बेहतर वे फ्रेंच भाषा बोलते थे। लेकिन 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 उन्होंने इटली के अलग अलग रीजन्स को, क्षेत्र को यूनिफाई करने के लिए आंदोलन चलाए थे। भले ही वे फ्रेंच भाषा बोलते हो लेकिन उन्होंने इटली को यूनिफाई करने के लिए बहुत सारे आंदोलन किए थे। किन्होंने? चीफ मिनिस्टर कैवियोर। इस पॉइंट को भूलना मत, कभी आप कंफ्यूज हो जाएं। ना वो रिवोल्यूशनरी थे ना वो डेमोक्रेट थे, लेकिन और एजुकेटेड मेंबर्स की तरह इटालियन मध्यम वर्ग के लोगों की तरह ही वो फ्रेंच भाषा बोलते थे और इटालियन के अलग अलग रीजन्स को यूनिफाई कराना चाहते थे। ये आप चीफ मिनिस्टर कैवियोर का एक तरह से कैरेक्टर स्केच बनाकर रख लीजिए, अगर एग्जाम में आता है तो ये लाइन आपको छाप देनी है, छाप देनी है बिल्कुल, ठीक है। Through a tactful diplomatic alliance with France engineered by Cavour, Sardinia Piedmont succeeded in defeating the Austrian forces in 1858. Through a tactful diplomatic alliance, यानी कि कूटनीतिक एक संधि के कारण, एक चतुर योजना के कारण आप कह सकते हो, होता है ना राजनीतिक में कूटनीति चलती रहती है। The through a tactful diplomatic alliance with France, एक कूटनीतिक संधि के दौरान फ्रांस के साथ इंजीनियर्ड बाय केवियोर, जो कि एक, जिसका एक तरह से आप केवियोर उसके एक तरह से लीडर थे, Sardinia Piedmont succeeded in defeating the Austrian forces in 1858। France के साथ एक कूटनीतिक संधि के कारण केवियोर ने जो सार्डिनिया पाइडामोंट को एक तरह से सक्सीडेड कर लिया था, यानी सार्डिनिया पाइडामोंट ने ऑस्ट्रेलिया को अठारह सौ उनसठ में हरा दिया था फ्रांस के साथ एक कूटनीतिक संधि करने के हेल्प से, क्योंकि जो हमारे केवियोर थे आपको बताया कि फ्रेंच भाषा अच्छी बोलते थे, इसलिए उन्होंने जो फ्रांस के राजनीतिक दल था उसे अपनी तरफ करके सार्डिनिया पाइडामोंट को सक्सीड किया ऑस्ट्रेलियन फोर्सेस को हराने में। कब? अठारह सौ उनसठ में, 1858।
सॉरी 1859, ये डेट भी याद रखो, भूलना नहीं है। Apart from regular troops, a large number of armed volunteers under the leadership of Giuseppe Giuseppe Garibaldi. यहाँ पर एक नया नाम आ गया है, अपार्ट फ्रॉम रेगुलर ट्रूप्स, यानी कि जो सैनिकों के दल थे उनके अलावा इस लार्ज नंबर ट्रूप्स का मतलब होता है सैनिकों का एक दल। मैंने आपको बहुत बार बताया है कि large number of armed volunteers under the leadership of Giuseppe Garibaldi join the fray. In armed volunteers मतलब सशस्त्र सैनिक जिनके पास एक भारी तादाद में हथियार होते हैं, यानी हथियारों से less volunteers under the leadership of Giuseppe Garibaldi, Giuseppe Garibaldi की लीडरशिप में ज्वाइन द फेरे। फेरे का मतलब होता है युद्ध, यानी उन्होंने युद्ध को ज्वाइन किया, यानी उन्होंने युद्ध में हिस्सा लिया। In 1860, they marched into South Italy and the kingdom of Two Sicilies and the kingdom of Two Sicilies and succeeded in winning the support of local peasants in order to drive out the Spanish rulers. अब होता क्या है, 1860 में, 1860 में मार्च इनटू साउथ इटली, जो ये आर्म्ड वॉलंटियर्स है ये साउथ इटली में मार्च करते हैं, इसमें बढ़ते हैं आगे उसकी तरफ। And kingdom of the Two Sicilies, और जो टू सिलीज के जो यानी सिलीज के दो राज्य थे, and succeeded in winning the support of local peasant, उन सभी में वे मार्च करते हैं, यानी उनमें उनमें अंदर जाते हैं। And succeeded the winning winning the support of the local peasants, और वे वहाँ के जो लोकल पीजेंट्स हैं यानी नागरिक हैं उनका एक तरह से सपोर्ट पाने में सक्षम होते हैं। In order to drive out the Spanish rulers, ऐसा वो क्यों करते हैं, उन्हें स्पेनिश जो रूलर्स थे उन सभी को वहाँ से खदेड़ना था, उसके लिए वो जो वहाँ के लोकल पीजेंट्स थे उनका उन्हें सहयोग मिल जाता है। In 1861 Victor Emmanuel second was proclaimed king of United Italy. ये लाइन तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, जरूर अंडरलाइन कीजिए। 1861 में, हाँ 1861 में विक्टर इमैनुअल को, जो विक्टर इमैनुअल सेकंड थे, सेकंड का मतलब होता है एक वंश पीढ़ी है, एक तरह से इनकी पीढ़ियाँ चलती आ रही है, ये सिर्फ सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ ऐसे इनमें लिखते जाते हैं। Was proclaimed king of United Italy, इन भाई साहब को जो इटली का किंग घोषित कर दिया गया। कब? 1861 में विक्टर इमैनुअल सेकंड को। यूनाइटेड इटली, देखिए नोटिस कीजिए यूनाइटेड इटली, यानी अब 1861 में इटली यूनि-, यूनाइट हो चुका था, यानी उसका एकीकरण हो चुका था। However much of the Italian population, however much of the Italian population among whom rates of illiteracy were very high, हालांकि much of the Italian population, जो एक अधिकतर हिस्सा था इटालियन पॉपुलेशन का, among whom rates of illiteracy were very high, यानी उसमें से बहुत सारे लोग अनपढ़ एक तरह से इलिटरेट थे, उनकी संख्या बहुत हाई थी। Remained blissfully unaware of the liberal nationalist ideology.
अब यहाँ पर इसका क्या मतलब, इसका मतलब है कि जो इलिटरेट की जो संख्या थी वहाँ पर वो बहुत हाई थी, लेकिन remained blissfully unaware of liberal nationalist ideology, लेकिन इलिटरेट होने के साथ साथ वो वहाँ की जो लिबरल उदारवादी राष्ट्रवादी विचारधारा थी, लिबरल नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी, उससे वो अनअवेयर थे, यानी अनजान थे। <clears throat> The peasant masses who had supported Garibaldi in southern Italy had never heard of Italia and believed, one second मैं जूम आउट कर देता हूँ इसको, हाँ, the peasant masses who had supported Garibaldi, एक जन समूह, एक बहुत बड़ा हिस्सा जिन्होंने गैरीबाल्डी को सपोर्ट किया था इन साउदर्न इटली में, had never heard of Italia, उन्होंने कभी भी इटालिया नाम का एक शब्द नहीं सुना था, and believe that La Italia was Victor Emmanuel's wife, और उन्हें <laughs> उनका ऐसा मानना था कि जो ये ला टालिया है यानी इटालिया एक अजीब फ्रांसीसी वर्ड है, आप इसको एक तरह से समझ सकते हो, एंड बिलीव दैट वहाँ के लोगों का मानना था, उन्होंने इटालिया शब्द तो कभी सुना ही नहीं था, और उनका मानना था कि La Italia was Victor Emmanuel's wife, वो विक्टर इमैनुअल की पत्नी है। हाँ, विक्टर इमैनुअल कौन है, अरे भूल गए क्या, विक्टर इमैनुअल सेकंड अभी तो पढ़ा था, को अठारह सौ इकसठ में यूनिफाइड इटली का शासक घोषित कर दिया गया था। तो वहाँ के लोगों को ऐसा लग रहा था, जिनका गैरीबाल्डी के लिए बहुत सारा समर्थन था, उन्होंने कभी इटालिया तो सब सुना ही नहीं था, उन्हें ऐसा लग रहा था कि ला टालिया ऐसे ही होता है ना, अजीब से शब्द बोलते हैं जो हमारी जनता में वो असल में वर्ड कुछ और होता है लेकिन वो अपना खुद का बना लेते हैं। उन्होंने ऐसा लग रहा था कि ला इटालिया विक्टर इमैनुअल्स की पत्नी है। आई होप आपको समझ आया होगा, नहीं भी आया तो कोई बात नहीं, एक बार आपको खुद से इसको रिवाइज करना चाहिए। और हाँ, इससे रिलेटेड शॉर्ट पॉइंट्स तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए ही है, पिछली वीडियोस का लिंक भी वहीं मिल जाएगा आपको, और बाकी की डिटेल्स भी वहीं पर ही है। हाँ, अगर कुछ भी डाउट हो तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। तो चलिए इसको खुद से रिवाइज करते रहिए, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम अपना टॉपिक डिस्कस करेंगे the strange case of Britain. चलिए ब्रिटेन का एक किस्सा भी देख लेते हैं हम, क्या है अजनबी किस्सा, ये हम इससे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए इसको रिवाइज करते रहिए, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। All the best.